करेंसी की बात बता रहे हैं आप लोगों को कि करेंसी को जब मैं देख रहा हूँ ना तो एकदम डर लग रहा है करेंसी को देख के, क्योंकि कि हम लोगों, हम लोग इतने कमजोर हो गए अमेरिका के मुकाबले, इतने ज़्यादा कमजोर हो गए हैं, ठीक है, कि एक रुपया के बदले हमें, एक डॉलर के बदले हमें छिहत्तर रुपए देने पड़ रहे हैं। और स्थिति ऐसी खराब हो चुकी कि और भी देने पड़ेंगे, और भी देना पड़ जाएगा। अभी दिखाता हूं मैं। हाँ, किसकी बात कर रहा था? करेंसी की बात कर रहा था। कहाँ गया करेंसी स्टॉक्स? पहले एक चार्ट खोलता हूँ कोई भी, और इंडिया वाला खोलता हूँ, ये तो अमेरिका वाला है, इंडिया का यहाँ खोलता हूँ, इंडियन वाला। जो समझने वाले लोग हैं सिर्फ वही देखें, रुकेंगे, बाकी ना भी देखेंगे तो कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। कोई एक चार्ट खोल लेता हूँ, रिलायंस का ही खोल लिया, चलिए टेक्निकल चार्ट लिया। एक्चुअली मैं अगर पर्सनल एक्सपीरियंस बताऊँ ना तो इस वेबसाइट से बेहतर मुझे कोई वेबसाइट लगता भी नहीं है जल्दी, क्योंकि ये तो एक फायर के जैसा था। आप लोग कहेंगे कि Trading व्यू भी है, Trading व्यू भी है, बिल्कुल है, Trading व्यू है, लेकिन ये लोग जितना मेहनत करता है, किसी भी चीज को आप यहाँ पे देख सकते हैं, कर सकते हैं, है ना। अभी देखिए, ये मैंने खोला इसका डेली का चार्ट। अब जो दिख रहा है वो मैं संडे को वीडियो बनाते बनाते रह गया, इस पर थोड़ा टाइम नहीं मिल पाया। ये जो चार्ट दिखा रहा है ना, ये बहुत खतरनाक चार्ट दिखा रहा है। ये दिखा रहा है कि हम और खराब हो सकते हैं, हम और खराब हो सकते हैं। ये देखिए, ये किसके हाई को ब्रेक करता हुआ नजर आ रहा था। आप देखिए कि ये किस मंथ के 2020, 23 जून 2020, ध्यान से सुनिए, 23 जून 2020 का जो हायर प्राइस था, उस प्राइस को ये ब्रेक करता हुआ मुझे नजर आ रहा था। इसका मतलब क्या है कि और भी हम खराब हो सकते हैं, मार्केट और भी कमजोर होता हुआ दिख सकता है, जो कि हो भी रहा है, है ना। ये और कहां तक कमजोर हो सकता है रुपया, और कहां तक कमजोर हो सकता है? तो अभी रुपया में और भी अपसाइड का, अब ये जो लेवल है रुपया में, यहां से एक रेजिस्टेंस मिलता है, यानी कि अगर रुपया को संभलना है तो यही एरिया पे संभल सकता है। अगर ये एरिया पे नहीं संभला रुपया, अगर इस जगह पे रुपया नहीं संभला तो रुपया और खराब हो जाएगा, हम लोग और कमजोर हो जाएंगे मार्केट में। अब आपको और बिकवाली बन सकती है, क्योंकि जब डॉलर मजबूत होगा, जब डॉलर मजबूत होगा तो लोग फिर पैसा क्यों लगाएंगे? जब डॉलर ही मजबूत होने लगेगा तो वो तो पैसा लगाएगा दूसरे जगह ना भाई, वहां से ज्यादा लेके आएगा, यहाँ ज्यादा मिल जाएगा, बाहर लगाएगा वहां कमाएगा, यहाँ लेके कैश करवा लेगा, यानी यहाँ से निकाल के बाहर ठोक देगा, है ना, यहाँ से निकाल के बाहर ठोक देगा पैसा, वहां डॉलर में कमा के यहाँ आके कैश करा लेगा, तो उसको ज्यादा बेनिफिट है। तो ये चीजें में समझना पड़ेगा आपको कि रुपया काफी ज्यादा कमजोर, ये मुझे पिछले एक साल के हायर जोन को ब्रेक करता हुआ दिख रहा था, इसका मतलब रुपया काफी खराब है, मार्केट में गिरावट बढ़ सकती है, जो कि बढ़ा भी, दो तीन दिनों से आपने देखा कि मार्केट कैसे रिएक्ट किया। तो यहां पर एक आपको कॉशस होके करना है कि अगर आपको शॉर्ट पोजीशन लेना है, अगर आपको शॉर्ट पोजीशन लेना है तो करेंसी में ये जगह है जहां पे रिस्क लेके शॉर्ट पोजीशन ले सकते हैं। लेकिन अगर ये फ्लक्चुएशन के साथ ब्रेक किया तो ये डायरेक्ट आपको हायर जोन पर टच करेगा और रुपए जो है ना छिहत्तर के लेवल को जो दिख रहा है आता हुआ करेंसी छिहत्तर पचास हो गया। अगर इंडियन मार्केट का देखें तो करेंसी छिहत्तर पचास हो चुका है, छिहत्तर रुपया पांच पैसा। ये और भी ऊपर सतहत्तर रुपए तक जा सकता है, सेवेंटी सेवन तक, यहां तक जा सकता है। देखिए छिहत्तर छब्बीस, इसके ऊपर भी है लेवल, अभी पूरा चार्ट नहीं खुला है यहाँ पे। सतहत्तर रुपए तक का हाई लगा है, सतहत्तर रुपए तक का, तो ये सतहत्तर रुपए तक जा सकता है, सेवेंटी सेवन के लेवल तक जा सकता है। तो और भी मार्केट खराब हो जाएगा, सत्रह हजार, सत्रह हजार एक सौ पचास, एक सौ आसपास दिखने लग जाएगा मार्केट, ये स्थिति हो जाएगी, समझ रहे हैं ना। इसीलिए मैं कह रहा था कि यहां पे थोड़ा सा आपको संभल कर कॉशस होकर ट्रेड करना है, ठीक है। गवर्नमेंट पॉलिसी तो make up dollars for F I invest, हाँ देखिए अब क्या करेगा इंडिया का गवर्नमेंट, करता क्या, अब आप समझिए यहाँ पे। अब देखेगा ये लिक्विडिटी तो रखता है ना, डॉलर को खरीद के रखता है, बहुत अपने पास में डॉलर रखा हुआ है रिजर्व में। अब ये क्या करेगा, डॉलर को मार्केट में बेच देगा। आरबीआई क्या करेगा, इंडियन गवर्नमेंट आरबीआई मिलकर क्या करेगा कि डॉलर को मार्केट में ले जाके बेच देगा, ठीक है, थोक के भाव में बेच देगा। जैसे डॉलर को थोक के भाव में बेचेगा, डॉलर का प्राइस नीचे आ जाएगा और रुपया मजबूत हो जाएगा, तब फिर मार्केट सुधरेगा। लेकिन अगर इस टाइम नहीं बेचा, इस टाइम भी नहीं किया, तो रुपया और कमजोर हो जाएगा। यही जगह पे है जहां पे डॉलर को आप पकड़ सकते हैं, कैच कर सकते हैं, मार के गिरा सकते हैं, क्योंकि हायर जोन पे चल रहा है। लेकिन अगर अभी भी नहीं किया, हो सकता है सरकार तो ज्यादा तेज है, हम लोग तो भाई छोटा-छोटा बैठे हुए, लेकिन सरकार का लोग वहां पे बैठे हुए तो उसको ज्यादा नॉलेज है। लेकिन अगर डॉलर को मार्केट में प्लॉट करना है अभी रिजर्व से निकाल के, तो यही टाइम, अदरवाइज वो सतहत्तर के लेवल को टच कर जाएगा और तब वहां पे और खराब स्थिति होगी।
ऐसा मुझे लग रहा है। ये, ये, ये ज्यादा डरावनी चीज है। समझ रहे हैं सारे लोग मेरी बात? कितने लोगों को समझ में आ गई है ना? कितने लोगों को समझ में आ गई? यानी एक लोगों को समझ में आ गई। चलिए मदन जी ने कहा, यानी मैं इतना टिपिकल लैंग्वेज में बोलता हूं कि सिर्फ एक लोगों को समझ में आता है। क्या मैंने इतना टिपिकल लैंग्वेज में बोला कि सिर्फ एक को समझ में आया? वाह, लगता है मुझे सुधारने की जरूरत है। मेरे व्यूअर मुझे बताएंगे कमेंट सेक्शन में। चलिए बढ़िया है, <clears throat> काफी ज्यादा है। क्या सर? मस्त सर, समझा सर। अब लॉजिक होता है सर, सोचा नहीं था। क्या अब भी लॉजिक होता है? अब भी लॉजिक होता है, सोचा नहीं था। <laughs> नहीं नहीं, आपको समझना पड़ेगा, मार्केट बहुत चीज़ों से इम्पैक्ट करता है ना। अगर मार्केट में बने रहना है तो आपको तो ये सारी चीज़ों को देखना पड़ेगा ना सर, नहीं देखेंगे तो कैसे होगा काम। इस चीज़ का इम्पोर्टेंस पता नहीं, इसलिए थोड़ा रिप्लाई नहीं मिल रहा। नहीं, लोग जान रहे हैं पहले से, इसीलिए वो रिप्लाई नहीं कर रहे हैं। लोग जान रहे हैं इसलिए नहीं रिप्लाई कर रहे होंगे। क्या लिख रहे हैं? आरती इंडस्ट्री 1000 में ले सकते हैं। आरती इंडस्ट्री 1016 के ऊपर बाइंग है, पोजिशनल कॉल। आरती इंडस्ट्री 1016 के ऊपर पोजिशनल कॉल है राजेश जी। तो मैं रुपये को फॉलो करता हूं भाई, मार्केट को मैं देखने के लिए, मार्केट में समझने के लिए बहुत सारी चीज़ों को देखना और समझना पड़ता है। तो वो तो समझेंगे, नहीं समझेंगे तो कैसे होगा। चलिए, तो जो इम्पोर्ट जो इम्पोर्ट करते हैं उनको इम्पोर्टेंट पता है। हाँ, जो एक्सपोर्ट इंपोर्ट करते हैं उनको ज़रूर पता होगा ये सारी चीज़ें। तो मैं तो भाई खतरनाक लेवल को देख रहा हूँ करेंसी में, है ना, चीज़ों को काफ़ी खतरनाक तरीके से ये ब्रेकआउट आया है यहाँ से ट्रेंड लाइन का, और तब से ये ब्रेकआउट है। अगर शॉर्ट करना है तो यहाँ पे रिस्क लेके शॉर्ट किया जा सकता है, क्योंकि तब रिवॉर्ड जो मिलेगा बड़ा मिलेगा, लेकिन वो रिस्क ही होगा, वो रिस्क ही होगा, क्योंकि जब यहाँ से वो फ्लक्चुएशन तोड़ के निकलेगा तो डायरेक्ट वो 77 तक भाग जाएगा।
तो यहाँ पे हमें थोड़ा संभल जाना है। तो ये काम करता है डॉलर, ये काम करता है रुपया। और किस तरह से रुपया को बढ़ाना है, इसके लिए आपको रिजर्व बैंक कैश में रखता है डॉलर को, और वो डॉलर को मार्केट में लाके सेल कर देगा औने पौने भाव में, यानी कि उसको गिरा देगा, है ना। डॉलर को इतना प्लॉट कर देगा मार्केट में, लिक्विडिटी डॉलर का बढ़ा देगा, ज्यादा कर देगा, तो सस्ता हो जाएगा डॉलर, सस्ता ज्यादा हो जाएगा डॉलर तो उसके मुकाबले रुपया थोड़ा मजबूत होगा, तो मार्केट वापस स्टेबल हो जाएगा। ये काम करती है आरबीआई, रखती है अपने पास डॉलर को रिजर्व में। समझ रहे हैं ना ये सारी चीजें। चलिए, तो ये चीजें एक अलग से बता दिया, बहुत बहुत धन्यवाद। व्यूअर लोग जरूर कमेंट करेंगे, बाकी जो आप लोग कर रहे हैं वो बढ़िया है ही।